तो हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Students Life में। तो बच्चों, cbse class 10th और 12th के जो भी बच्चे इस साल बोर्ड एग्जामिनेशंस दिए हुए हैं उनके लिए सीबीएसई की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। आगे मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि आपकी cbse class 10th की रिजल्ट कब तक एग्जैक्टली निकाल दी जाएंगी। तो वीडियो को आप पूरा शुरू से लास्ट तक देखते रहना। देखो, यहाँ पर एक न्यूज़ दिया गया है कि the evaluation and checking of the cbse class 12 answer sheet are currently underway and are likely to be completed by this week. अब देखो, इसके पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने आप लोग को अच्छे से समझा दिया था कि पहले क्लास ट्वेल्थ की रिजल्ट निकाली जाएंगी, बाद में फिर क्लास टेंथ का रिजल्ट निकाला जाएगा। पहले टेंथ की रिजल्ट नहीं निकाली जाएंगी। तो जब तक आपकी क्लास ट्वेल्थ की रिजल्ट नहीं निकल जाती है तब तक टेंथ का नहीं निकाला जाएगा। तो, अ, ट्वेल्थ की रिजल्ट निकलने के लिए पहले क्लास ट्वेल्थ की कॉपियों की चेकिंग भी कंप्लीट हो जानी चाहिए। क्लास टेंथ की आपकी जो कॉपियों की चेकिंग वो कंप्लीट है, बट ट्वेल्थ की कॉपियों की चेकिंग अभी भी चल रही है। और यहाँ पे यही न्यूज़ में इसमें दिया गया है कि अभी भी चल रही है और इस सप्ताह क्लास ट्वेल्थ की कॉपियों की चेकिंग कंप्लीट कर ली जाएंगी। अब इसके बाद रिजल्ट की जो प्रोसेस है आपकी जो है स्टार्ट हो जाएंगी। आगे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि ठीक है कि आपकी रिजल्ट जो है कब निकाली जाएंगी। उससे पहले यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट अपडेट मैं आप लोगों को देना चाहूँगा। देखो, पासिंग मार्क्स को लेकर ना बहुत सारे बच्चे जो है वो कंफ्यूज्ड रहते हैं, उनको समझ में नहीं आता है कि हमारी पासिंग मार्क्स क्या है। और बेस्ट ऑफ फाइव सब्जेक्ट्स को लेकर भी जो बच्चे रहते हैं वो कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट मेरा एडिशनल होगा, कौन सा सब्जेक्ट मेरा, अ, मेन सब्जेक्ट होगा, उनको समझ में नहीं आता है। तो देखो, सबसे पहले मैं आप लोग को यहाँ पे एक बच्चा का जो रिजल्ट है ये 2021 में निकाला गया था, तो इनका मैं सबसे पहले आप लोग को रिजल्ट दिखाना चाहूँगा। देखो, इस बच्चे का क्या हुआ था कि इन्होंने बेसिक मैथमेटिक्स चुनी थी, तो इनका थ्योरी में 16 मार्क्स आया था, ओनली 16 मार्क्स। तो अगर 80 नंबर की एग्जामिनेशंस होती है तो 80 में, अ, पासिंग मार्क्स हो, जो होता है, अगर 33% आप करोगे तो लगभग वो सेवन, अ, 27 मार्क्स होते हैं। बट इस बच्चे का 16 मार्क्स आया था, लेकिन ये बच्चा पास है, ये फेल नहीं है। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको समझ में आ गया होगा कि देखो, आपको किसी भी तरीके से जोड़कर, अ, 33 नंबर लाने रहते हैं। जैसे इनका जो है, अ, थ्योरी में भले ही 16 नंबर आया है, बट प्रैक्टिकल या फिर इंटरनल असेसमेंट में 20 मार्क्स आए हैं, तो इन दोनों को जोड़ के इनका 36 मार्क्स हो गया, तो ये पास हो गए। तो इस वजह से पासिंग मार्क्स को लेकर किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन मत रखो। आपको किसी भी तरीके से जोड़कर 33 नंबर लाने हैं, आपका आ जाएगा तो आप पास कर जाओगे क्लास टेंथ के लिए। ट्वेल्थ के लिए फिर वही है कि आपको 27 नंबर लाने होंगे 80 में, और 70 में आपको 23 मार्क्स लाने होंगे। ठीक है, तो पासिंग मार्क्स को लेकर किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन मत रखना। और हाँ, एक और गलतफहमी है जो कि जब बच्चे ओवरऑल अपने परसेंटेज को निकालते हैं तो बच्चा को समझ में नहीं आता है कि हम कौन से कौन से सब्जेक्ट को लेंगे, ज़्यादा ज़्यादा मार्क्स वाला लेंगे या कौन कौन सा सब्जेक्ट लेंगे। देखो, जो भी बच्चा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लिया हुआ होगा, तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अगर वो लिए हुए हैं तो अगर आप जैसे कुछ सब्जेक्ट हो गया जैसे मैथमेटिक्स, साइंस और सोशल साइंस, यानी कि लैंग्वेज पेपर को छोड़ के, लैंग्वेज पेपर कौन सा है जैसे हिंदी और इंग्लिश है, ये लैंग्वेज पेपर्स हैं, तो इनको छोड़ के अगर आप इन तीनों सब्जेक्ट्स में फेल हो जाते हो, मतलब कि आपका यहाँ पे 33 मार्क्स नहीं आता है, तब जाके ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो मार्क्स है यहाँ पे जुड़ जाएगी, ठीक है, तब जुड़ेगी। बट अगर आपका इसमें से आप किसी में फेल नहीं होते हैं तो फिर आपकी जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मार्क्स है वो नहीं जोड़ी जाती है। और यहाँ पे आप इस रिजल्ट में साफ तौर पे देख सकते हो, ठीक है। तो इस बच्चा का रिजल्ट दिखा के मैं आपको जो है और प्रूफ दे रहा हूँ कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो मार्क्स है वो एडिशनल हो जाती है अगर आप सभी सब विषयों में पास हो जाते हो तो। और देखो, आपको ऐसा नहीं कि आपके जितने ज़्यादा ज़्यादा मार्क्स आपके सब्जेक्ट में आए हैं तो आप उसी को अपने पासिंग परसेंटेज में जोड़ोगे, ऐसा नहीं होता है। हालांकि देखो, एक चीज़ आपको ये भी समझना है, अगर आप मान के चलो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का इसका 81 नंबर आया था और मैथमेटिक्स बेसिक बेसिक का 36 नंबर आया था, तो ये यहाँ पे एडिशनल सब्जेक्ट में अगर आ भी जाता तो इससे क्या होगा कि बच्चा आगे चल के मैथमेटिक्स लेके पढ़ नहीं सकता है, तो बाद में चल के इनको ये प्रॉब्लम होगा। तो इस वजह से CBSE क्या करती है कि अगर बच्चा फेल है, ठीक है, तो ही हम वो एडिशनल सब्जेक्ट में डालेंगे, अदरवाइज अगर बच्चा फेल नहीं है तो फिर वही उनका जो होता है वो मेन सब्जेक्ट होता है। तो ये कंफ्यूजन मत रखना कि बेस्ट ऑफ फाइव सब, मतलब जो हमारे सबसे बेस्ट फाइव सब्जेक्ट में मार्क्स आए हैं उसी का हम परसेंटेज निकालते हैं, उसका परसेंटेज नहीं निकाला जाता है। इनफैक्ट कभी भी अगर आगे चल के आप एडमिशन वगैरह भी लोगे ना, अभी एलेवेंथ ट्वेल्थ में अगर आपको करना होगा एडमिशन वगैरह लोगे, तो वहाँ पर भी आपकी कभी भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मार्क्स को काउंट नहीं किया जाता है। हाँ ठीक है, अगर आपको लोगों को बोलना है कि आपके कितने कितने परसेंट आए तो बोलने के लिए आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मार्क्स को बोल सकते हो बेसिक को हटा के, ठीक है। कभी भी CBSE result में ना परसेंटेज कभी नहीं देती है, कभी भी आपका वो नहीं लिखेगी कि आपके परसेंट कितने आए हैं, सिर्फ रिजल्ट में आपका पास या तो फिर इसेंशियल रिपीट लिखा हुआ आएगा। अगर आप फेल होते हैं तो फेल भी लिखा हुआ नहीं आएगा, आपका इसेंशियल रिपीट लिखा हुआ आएगा, ठीक है। तो इन बातों को समझना है और कोई भी कंफ्यूजन होगा तो कमेंट करना, आगे के वीडियो में फिर आपको समझाऊंगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर रिजल्ट कब आएगा, तो इसको लेके यहाँ पे एक और अपडेट यहाँ पे दी गई है।
कि according to the media reports class ten and twelve is likely to be declared next week. तो देखो, अगर मीडिया रिपोर्ट की माने तो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की जो रिज़ल्ट है वो उम्मीद की जा रही है कि अगले सप्ताह में निकाली जाएंगी, यानी कि उम्मीद की जा रही है कि मई के पहले वीक में निकाली जा सकती हैं। ओके, अब हो सकता है आगे और भी डिले हो जाए, तो आगे जो भी आगे अपडेट आएंगी तो वो मैं आगे आप लोग को बताऊंगा। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं दूसरे वीडियोज़ में।